नमस्कार, next9life देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे आज के इस खास वीडियो में। वीडियो की शुरुआत करेंगे और बात करेंगे भोजपुरी एक्ट्रेस आकांक्षा दुबे के केस की। आकांक्षा दुबे के केस में अब एक और नया CCTV फुटेज सामने आ गया है। मिली जानकारी के मुताबिक ये CCTV फुटेज उस जगह का है जहां पर आकांक्षा दुबे पार्टी करने के लिए गई थी। जी हां, आपको बता दें कि जानकारी के मुताबिक ये जो CCTV फुटेज है वो MoluculeBar का है। जी हां, इस जगह पर ही आकांक्षा दुबे पार्टी करने के लिए गई थी। CCTV फुटेज में साफ तौर पर नजर आ रहा है कि आकांक्षा किस तरह से झूमती हुई नजर आ रही है। और इसके बाद जो अगला CCTV फुटेज जो कल सामने आया था, जो होटल का CCTV फुटेज था, यानी कि सोमेंद्र होटल का CCTV फुटेज, दोनों ही CCTV फुटेज जब से सामने आए सोशल मीडिया पर कई सवाल खड़े हो रहे हैं। अगर इस बार की CCTV फुटेज की बात करें तो आपको बता दें कि इस CCTV फुटेज में साफ तौर पर नजर आ रहा है कि आकांक्षा दुबे के साथ दो और शख्स नजर आ रहे हैं जो लगातार आकांक्षा से बात करने की कोशिश कर रहे हैं। इन्हीं दो शख्स के साथ आकांक्षा दुबे डांस करती हुई भी नजर आ रही है। होटल स्टाफ के बयान के मुताबिक आकांक्षा यहां पर 25 मार्च को तकरीबन 8 बजे पार्टी करने के लिए निकली थी और 2 बजे के आसपास वो होटल वापस आई। होटल का CCTV फुटेज साफ दिखाई दे रहा है कि आकांक्षा जो है वो पूरे होश हवास में है और इसी वजह से होटल और पुलिस का जो स्टेटमेंट है वो झूठा साबित हो रहा है। दरअसल आपको बता दें, पुलिस का बयान और होटल का बयान ये था कि जब आकांक्षा होटल में आई तो वो काफी ज्यादा नशे में थी, बेसुध हालत में थी और इसी को देखकर कयास ये लगाए जा रहे थे कि जो अनजान शख्स आकांक्षा के कमरे में आया था वो इसीलिए आया होगा शायद क्योंकि आकांक्षा अपने होश में नहीं थी। लेकिन इन दोनों ही CCTV फुटेज को देखकर ये साफ लग रहा है कि आकांक्षा पूरे होशो हवास में है। आकांक्षा खुद आती हुई नजर आ रही है और जो दूसरा अनजान शख्स है वो आकांक्षा का बैग लेकर आ रहा है। अब ऐसे में आखिरकार क्यों ये बयान दिया गया कि आकांक्षा नशे में धुत थी और उन्हें पकड़कर यह अनजान शख्स लाया और इसी वजह से अनजान शख्स आकांक्षा के होटल के कमरे में जाता है। होटल के इस CCTV फुटेज से नोट करने वाली बात एक और है। आप इस CCTV फुटेज में जो आगे का हिस्सा है उसमें देखेंगे कि आकांक्षा जब स्टेयर्स पे जाती है वो अचानक से अपने बैग में कुछ ढूंढ रही है। अब आखिरकार वो ऐसी क्या चीज है जिसे आकांक्षा इतनी बेचैनी के साथ ढूंढ रही है और जैसे ही वो अनजान शख्स आकांक्षा की मदद करने के लिए उस बैग में झांकता है तो तभी आकांक्षा गुस्से में उस बैग को छोड़ देती है और कमरे के अंदर चली जाती है। जिसके बाद अब सवाल ये उठ रहा है कि आखिरकार आकांक्षा बैग में क्या ढूंढ रही थी और अनजान शख्स के आते ही आकांक्षा क्यों बैग को छोड़कर कमरे में चली जाती है और इस CCTV फुटेज के बाद ही 17 मिनट तक ही अनजान शख्स आकांक्षा दुबे के कमरे में था।
आपको बता दें कि परिवार का आरोप यह है कि पूछताछ के बाद पुलिस ने इस शख्स को, जिसका नाम संदीप सिंह बताया जा रहा है, इसे भी छोड़ दिया है और पुलिस के इस वजह से, इस हरकत की वजह से परिवार बिल्कुल भी खुश नहीं है। लगातार इस मामले में सीबीआई जांच की मांग भी हो रही है। अब देखना यह होगा कि पुलिस के आक्रोश जाहिर करने के बाद आखिरकार पुलिस अब इस मामले में क्या बड़ा खुलासा करती है। फिलहाल के लिए इस खास खबर पर इतना ही। बाकी ऐसी ही तमाम अपडेट से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए next9life।